सर फाइनली अब wwe का नेक्स्ट इवेंट Bad Blood 2004 होने वाला है। इतनी कमाल कमाल की स्टोरी लाइन हमें पिछले कुछ टाइम में देखने को मिली और काफी तगड़ा मैच कार्ड बुक किया wwe ने, तो डेफिनेटली इसके बारे में बात करना तो बनता था यार। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rewrestle Pro टीवी चैनल पे। एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि शायद अगले साल एक यूट्यूब नाम का पदार्थ लॉन्च होने वाला है, ऐसा हमें सुनने में आया। शायद हम वहां भी अपना चैनल खोलें या क्या पता ना भी खोलें, क्योंकि यूट्यूब ये कैसा नाम हुआ, मतलब तुम एक ट्यूब हो, पता नहीं दुनिया कहाँ जा रही है। खैर, इस वीडियो में हम सिर्फ Bad Blood इवेंट की बात करेंगे, जिसके लिए पहला मैच तो wwe ने बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बुक किया है, which is the animal Batista versus Maven. देखो यार, संडे नाइट हीट के विनर रह चुके हैं मेवन, लेकिन फिर भी उन पे प्रेशर काफी ज्यादा होगा, क्योंकि ये जो नए टैलेंट wwe ने साइन किए हैं बटिस्टा, जिस तरह पिटाई करते हैं अपने ओपोनेंट की, देख के बिल्कुल नहीं लगता कि इनके मन में कोई भी दया की भावना है। और ये जो मेवन है, सच बोलो तो मुझे पर्सनली लगता नहीं कि ज्यादा कुछ लंबे टाइम तक wwe में टिकने वाले। मुझे तो लगता है ये जो यूट्यूब अगले साल आने वाला है, ये कहीं उसी पे अपना चैनल वैनल न बना ले उन्नीस बीस सालों बाद। और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि शायद ये wwe की ही बातें करेंगे उस चैनल पे। इसी के बारे में बताएंगे कि जब मैं wwe में था तो मैं ये करता था, तो मैं वो करता था। खैर, मैं बहुत आगे निकल गया शायद। फिलहाल हम इस मैच की बात कर रहे थे। जैसे कि मैंने कहा कि संडे नाइट हीट के भले ही विनर रह चुके हैं मेवन, लेकिन इस नए टैलेंट बटिस्टा के सामने टिकना बहुत ही ज्यादा मुश्किल, क्योंकि इनका साइज ही देख लो आप। मुझे नहीं लगता कि कोई भी चांस है कि वो इस मैच में बटिस्टा को हरा सकते हैं। इसलिए सीधा अगले मैच की तरफ अब हम बढ़ते हैं, जो कि होने वाला है World Tag Team Championship match, जिसमें कि सिल्वेन ग्रीनियर और रॉबर्ट कॉनवे चैंपियनशिप अपनी डिफेंड कर रहे हैं against Edge and Chris Benoit. पिछले कुछ टाइम से हम देखते आ रहे हैं एज और क्रिस बेनवा के बीच काफी अच्छी बॉन्डिंग बन चुकी है और ये दोनों ही कितने कमाल के रेसलर्स हैं हम सबको पता है। एज अभी तक मेन रोस्टर पे कुछ बड़े लेवल पे नहीं जा पाए, हाँ पर डेफिनेटली आगे कुछ करेंगे। मुझे तो लगता है कहीं रिंग में बेड ना तोड़ने लग जाएं दो तीन सालों बाद। लेकिन क्रिस बेनवा इस साल की रेसलमेनिया को जीत के उन्होंने एक नया ही रिकॉर्ड सेट कर दिया, एक नई ही लाइमलाइट में आ गए हैं वो। और मुझे काफी स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन है कि आगे जाके क्रिस बेनवा और भी ज्यादा पॉपुलर होने वाले हैं। इतने पॉपुलर हो जाएंगे, इतने ज्यादा पॉपुलर हो जाएंगे कि wwe में कोई इनका नाम तक नहीं लेगा। तो अब जब इतना खतरनाक कॉम्बो हमें इस टैग टीम का देखने को मिल रहा है, तो डेफिनेटली कोई चांस बनता ही नहीं करंट टैग टीम चैंपियंस के जीतने का। तो अब सीधा नेक्स्ट मैच की तरफ हम चलते हैं, जो कि हमें देखने को मिलने वाला है the Y two J Chris Jericho versus Tyson Tomko के बीच। अब काफी बुरा लगा था यार देख के जब धोखाधड़ी हो गई थी क्रिस जेरिको के साथ, जब ट्रिश स्ट्रेटस ने क्रिश्चियन को किस कर दिया था, और अब वो इस मैच में टाइसन टॉमको के साथ भी आने वाली है। डेफिनेटली ऐसे भले ही जीतना हो या ना जीतना हो क्रिस जेरिको के इस मैच में, मुझे लगता है ट्रिश को देख के तो उन्हें इतना गुस्सा आएगा कि वो गुस्से में ही हरा देंगे इनको। बाकी तो देख के पता चलेगा। फिलहाल नेक्स्ट मैच की तरफ मैं चलता हूं, जो कि हमें for the Intercontinental Championship देखने को मिलने वाला है। This will be Randy Orton versus Shelton Benjamin के बीच। देखो रैंडी ऑर्टन को भले ही बहुत कम टाइम हुआ अभी wwe में स्टेप इन किए, लेकिन पहला माइलस्टोन इस Intercontinental Championship के साथ वो अचीव कर चुके हैं, क्योंकि ये उनकी फर्स्ट टाइटल है जो उन्होंने जीती है wwe में। उम्मीद करेंगे कि आगे और भी सारी टाइटल जीते। और वैसे भी एक लेगेसी है रैंडी ऑर्टन के साथ, उनके दादा wwe सुपरस्टार रह चुके हैं, उनके father Bob Orton WWE superstar रह चुके हैं, तो डेफिनेटली wrestling तो उनकी ब्लड में है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें शेल्टन बेंजामिन की, तो यार वो भी काफी कमाल के हाई फ्लायर है, वो भी काफी न्यू टैलेंट है, हो भी सकता है कि पासा पलट जाए। बिकॉज रैंडी ऑर्टन भले ही काफी क्लेवर इंसान है, लेकिन हरकतें इनकी काफी अजीब है, जो कि समझ भी आता है अभी सिर्फ चौबीस साल के हैं। प्रॉब्लमेटिक तो है ये बंदा, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि रिटेन कर लेंगे अपनी टाइटल को। फिलहाल नेक्स्ट मैच की तरफ मैं चलता हूं, जो कि हमें देखने को मिलने वाला है for the WWE women's championship, एक फैटल फोर वे मैच, विक्टोरिया जो कि चैंपियन है versus Lita versus Trish Stratus versus Gail Kim के बीच। देखो यार, गेल किम का तो मुझे पर्सनली कोई भी चांस नहीं लगता यहाँ पे जीतने का, और मेरी इंट्यूशन बोल रही है दोबारा से कि ज्यादा ही पॉपुलर होने भी नहीं वाली आने वाले टाइम में। विक्टोरिया जो कि अभी चैंपियन है, डेफिनेटली काफी कमाल की सुपरस्टार नहीं है, लेकिन लीटा और ट्रिश स्ट्रेटस पे मेरे सारे ऑड्स रहने वाले हैं। एक बार मंडे नाइट रॉ को भी मेन इवेंट किया इन दोनों सुपरस्टारनियों ने, जो कि डब्ल्यू हिस्ट्री में आज तक नहीं हुआ, तो डेफिनेटली इनके चांसेस मुझे थोड़े हाई लगते हैं। बट पर्सनली मैं सिलेक्ट यहाँ पे ट्रिश स्ट्रेटस को ही करूंगा कि वो इस मैच में जीतेंगे। उसका रीजन काफी सिंपल सा है, क्योंकि जिस तरह Tyson Tomko का मैच जब क्रिस जेरिको के अगेंस्ट हुआ तब ट्रिश वहां पे गई थी, तो ट्रिश के साथ भी Tyson Tomko आएंगे, जो कि काफी डिस्ट्रैक्शंस कॉज कर सकते हैं बाकी वुमेन सुपरस्टार्स के लिए, क्योंकि अभी 2004 है, 2024 थोड़ी ना है कि भाई इंटरजेंडर वाली चीजें नहीं देखने को मिलेंगी। अभी के टाइम पे मैन वुमेन पे अटैक कर सकते हैं wrestling में। बाकी नेक्स्ट मैच की तरफ मैं चलता हूं, जो कि मैं जल्दी जल्दी निपटा दूंगा। तो ये मैच होने वाला है Eugene जिनके साथ विलियम रीगल आएंगे अगेंस्ट जोनाथन कोचमैन। जोनाथन यार wrestling क्यों कर रहे हैं, मुझे तो लगता है इन्हें इंटरव्यू वगैरह लेने चाहिए यार। जब ये प्रोमो कट करते हैं मुझे इनमें काफी स्किल्स नजर आती है रिंग अनाउंसमेंट करने की, कमेंट्री टेबल का पार्ट बनने की, और विलियम रीगल ये मैनेजर वाला रोल अगर कर ही रहे हैं Eugene के साथ तो वो जनरल मैनेजर क्यों नहीं बन जाते, काफी अच्छी पोजीशन संभाल सकते हैं। WWE की अभी जो डेवलपमेंट टेरिटरी है ओवीडब्ल्यू, वहां का उन्हें हेड बना देना चाहिए WWE को। बट अब मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच की तरफ चलता हूं, जो कि हमें देखने को मिलने वाला है for the world heavyweight championship, Chris Benoit versus the red machine Kane के बीच। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, क्रिस बेनवा इस इवेंट में दो मैचेस रेसल कर रहे हैं, बट इस बार उनके अगेंस्ट जो ओपोनेंट है ना यार, वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। केन को बहुत लंबा टाइम हो गया अब WWE में, और अब तो भाई इन्होंने मास्क भी निकाल दिया अपना, और जब से उन्होंने अपना मास्क निकाला ये और भी ज्यादा डोमिनेटिंग और हॉरिफिक सुपरस्टार बन चुके हैं। तो काफी चांस बनता है कि वो क्रिस बेनवा को यहाँ पे हरा दें। बट फिर भी जिस तरह क्रिस बेनवा अपना रेन दे रहे हैं करंट टाइम में और जिस तरह स्टोरी लाइंस लीड कर रही है, मुश्किल लग रहा है कि यहाँ पे कोई टाइटल चेंज होगा। हो सकता है कोई इंटरफेरेंस हो जाए, कोई डिस्क्वालिफिकेशन हो जाए, जिस वजह से डेफिनेटली क्रिस बेनवा हार जरूर सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग टाइटल जरूर उनके पास ही रहेगी, क्योंकि ज्यादा लंबे टाइम तक रहेगी भी नहीं। जैसे ही WWE ने इन्हें टॉप टाइटल पिक्चर में डाला ना, ये और भी ज्यादा खतरनाक मैचेस देने लग गए हैं। हेड चेयर शॉट्स काफी नहीं पड़ रहे हैं। मुझे लगता है इसकी वजह से इनका कहीं दिमाग खराब ना हो जाए और कुछ अंड शंड हरकत ना कर बैठे हैं दो तीन सालों में, और अगर ऐसा उन्होंने कुछ कर दिया तो WWE से क्या ये पूरी दुनिया से निकाले जा सकते हैं। खैर सीधा अब फाइनल मैच की तरफ मैं चलता हूं, जो कि मोस्ट प्रोबेबली हमारा Bad Blood 2004 का मेन इवेंट होने वाला है। This will be the game Triple H versus the heartbreak kid Shawn Michaels. भाई दो बेस्ट फ्रेंड्स बिटर एनिमीज, इतने लंबे टाइम से हम देख रहे हैं क्या क्या खतरनाक स्टोरी लाइंस हमें देखने को मिली है। ट्रिपल एच ने ऑलमोस्ट अपनी एवोल्यूशन फैक्शन फॉर्म कर ली है, लेकिन इस मैच के लिए मुझे पर्सनली लगता है कि कोई भी इंटरफेरेंस हमें देखने को नहीं मिलेगी। अब जब भी Hell in A Cell match है तो ऑब्वियसली आपको याद होगा कि जब Bad Blood का पहला इवेंट हुआ था उसमें भी शॉन माइकल्स कंपीट कर रहे थे against the Undertaker. Kane का भी डेब्यू हुआ था इस मैच में, आप सबको याद ही होगा। तो इससे मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि शॉन माइकल्स को कहीं ना कहीं ट्रिपल एच से तो ज्यादा एक्सपीरियंस है Hell in A Cell matches में कंपीट करने का। और यार इन दोनों को एक दूसरे के अगेंस्ट देख के इतना अजीब और क्या ही बताऊं कैसा लगता है, क्योंकि दोनों इतने कमाल के बेस्ट फ्रेंड रह चुके हैं यार। डीएक्स में होते हुए इन्होंने कितने कमाल कमाल के एंटरटेनिंग मोमेंट्स दिए हमें एटीट्यूड एरा के टाइम पे, और अब ये दोनों एक दूसरे के राइवल बन चुके हैं। भाई साहब ये दोनों इतने इंटरेस्टिंग बंदे हैं ना कि मैचेस छोड़ो, wrestling छोड़ो, मेरे हिसाब से wwe तक चला सकते हैं। मैं तो बोलता हूँ एक टाइम पे इन्हीं को wwe चलाने को दे देनी चाहिए। छोटा मोटा कोई ब्रांड शॉन माइकल्स चला लेंगे, बाकी मेन चीजें ट्रिपल एच संभाल लेंगे। अच्छा, जो ऑडियंस में हमें इस टीवी चैनल पे देख रहे हैं, आप हमें एसएमएस करके बताओ कि आपको क्या लगता है, क्या ट्रिपल एच और शॉन माइकल्स को रन करनी चाहिए wwe आगे आने वाले 10-20 सालों बाद? खैर ये थोड़ी अलग बात होगी, लेकिन अगर मैं इस मैच की बात करूं तो पर्सनली मुझे ट्रिपल एच के चांसेस थोड़े ज्यादा हाई लगते हैं, क्योंकि अभी वो करंटली काफी डोमिनेटिंग हील चल रहे हैं इस इंडस्ट्री के, और मुझे लगता है बहुत ही जल्दी इनका रेन ऑफ टेरर भी शुरू हो जाएगा, जो कि देखना अगेन काफी इंटरेस्टिंग होगा। तो अगर वो सब होने वाला है तो डेफिनेटली वो इस मैच में तो हार नहीं सकते। सो दैट्स इट, यही थे वो सात मैचेस जो कि हमें 2004 के Bad Blood इवेंट में देखने को मिलने वाले। और पता नहीं मुझे ऐसी फील क्यों आ रही है कि शायद ये इवेंट हमें लास्ट बार देखने को मिल रहा है, इसके बाद wwe डायरेक्टली कहीं 20 सालों बाद ना करवाए। अब होने को कुछ भी हो सकता है, बाकी देखते हैं क्या बनता है। आप अपने थॉट्स एंड ओपिनियंस मुझे एसएमएस के थ्रू बता देना। हमारा नंबर है 696969। और अगर आपको हमारा पिछला शो देखना है जिसमें कि हमने 20 सालों बाद 2024 के Bad Blood में कौन से मैचेस होने वाले हैं वो सब बताए थे, बहुत ही इंटरेस्टिंग शो है, ये रहा आपके सामने, इसे जल्दी क्लिक करो और देख लो। बाकी हम आपसे मिलते हैं अब किसी नए शो में इसी rewrestle pro टीवी चैनल पे। So until that time, this is Jay signing out.